हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि gandhi jayanti par bhashan कैसे दिया जाता है या कैसे लिखा जाता है। ज़्यादा देर ना करते हुए दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। gandhi jayanti par bhashan. आदरणीय प्रधानाध्यापक, शिक्षकगण और मेरे सभी दोस्तों को मेरा नमस्कार। मैं आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। मेरा नाम पंकज है और मैं कक्षा बारहवीं में पढ़ता हूं। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि आज हम यहाँ महात्मा गांधी जी के सम्मान में उनकी जयंती मनाने के लिए इकट्ठा हुए हैं और मैं इस महान अवसर पर मैं गांधी जी के जीवन और भारत देश के प्रति उनके योगदान के बारे में कुछ शब्द कहना चाहता हूँ। महात्मा गांधी एक महान स्वतंत्रता सेनानी थे जिन्होंने हमारे भारत देश को ब्रिटिश राज से मुक्त कराने में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया था। 2 अक्टूबर का दिन महात्मा गांधी जी का जन्मदिन होता है। उनका जन्म 2 अक्टूबर सन अठारह सौ उनहत्तर में पोरबंदर गुजरात में हुआ था। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी को श्रद्धांजलि देने के लिए हर वर्ष पूरे उत्साह के साथ हम इस दिन को मनाते हैं। गांधी जी का पूरा नाम मोहनदास करमचंद गांधी है और हम उन्हें बापू तथा राष्ट्रपिता के नाम से जानते हैं। इनके पिता का नाम करमचंद गांधी था और वे राजकोट रियासत में एक दीवान थे। गांधी जी के माता का नाम पुतलीबाई था और वह एक बहुत ही धार्मिक महिला थीं। महात्मा गांधी जी आदर्श जीवन जीते थे। वे सरल और उच्च विचारों वाला जीवन जीते थे। अहिंसा परमो धर्म के सिद्धांत पर चलकर उन्होंने देश के लोगों को एकजुट करके आज़ादी की लड़ाई में हिस्सा लेने की प्रेरणा दी थी। सभी धर्मों को आदर से देखने, सत्य और अहिंसा को जीवन में अपनाने की शिक्षा दी थी। गांधी जी ने विश्व को शांति का संदेश दिया था। आज का दिन महात्मा गांधी जी को श्रद्धांजलि देने का सर्वश्रेष्ठ दिन है। गांधी जी कानून की पढ़ाई करने के लिए इंग्लैंड गए थे। वहां से अध्ययन करने के बाद गांधी जी भारत वापस लौट आए और वकील पद पर काम करने लग गए। लेकिन देश की बिगड़ती हालात को देखकर गांधी जी ने देश को ब्रिटिश राज से मुक्त कराने का फैसला लिया और स्वतंत्रता संग्राम में कूद पड़े। देश को आज़ादी दिलाने में उनका बहुत बड़ा योगदान है। बापू ने कई आंदोलन किए और आंदोलन करने के दौरान वे कई बार जेल भी गए। बापू ने 1917 में चंपारण और खेड़ा सत्याग्रह, 1919 से 1924 तक खिलाफत आंदोलन, 1930 में दांडी मार्च और 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन चलाकर देश को आज़ादी दिलाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी।
इन आंदोलन में कोई भेदभाव नहीं था। सभी धर्म के लोग और सभी जाति ने बापू का साथ दिया। सत्याग्रह आंदोलन में हर कोई, चाहे वह हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई या किसी अन्य धर्म के लोग हों, सभी ने भारत को आज़ादी दिलाने के लिए स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लिया था। इस तरह से गांधी जी ने सभी क्रांतिकारियों के साथ मिलकर 15 अगस्त 1947 को हमारे भारत देश को स्वतंत्र कराने में सफल हुए। हमें नहीं भूलना चाहिए कि बापू ने हम भारतवासियों को आज़ादी दिलाने के लिए अपने प्राण तक त्याग दिए। हम उनके द्वारा किए गए कार्य को कभी नहीं भूलेंगे। हम सभी भारतवासियों को आगे भविष्य में अपने देश में शांति, अमन और चैन बरकरार रखना है तो हमें बापू के विचारों को अपनाना ही होगा। आशा है कि आप सभी को मेरा यह भाषण पसंद आया होगा। मैं इन्हीं शब्दों के साथ अपना यह भाषण समाप्त करता हूँ। जय हिंद, जय भारत। धन्यवाद।